नमस्कार, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। आज हम यह दंतुरित मुस्कान कविता पढ़ेंगे। इस कविता के कवि है नागार्जुन। इस कविता में कवि ने एक छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देखकर उनके मन में जो भाव आए, उन्हें कविता में अपने बिंबों के माध्यम से प्रकट किया है। कवि का मानस है कि सुंदरता में ही जीवन का संदेश है। इस सुंदरता की व्याप्ति ऐसी है कि कठोर मन को भी पिघला देती है। तो चलिए कविता का आरंभ करते हैं। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। धूली धूसर तुम्हारे ये गात छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पसार। छू गया तुमसे कि झड़ने लगे शेफालिका के फूल, बाँस था कि बबूल। प्रस्तुत पंक्तियों का अर्थ समझते हैं। कवि नन्हे से बच्चे को संबोधित करते हुए कहते हैं कि तुम्हारे नन्हे नन्हे निकलते दांतों वाली मुस्कान इतनी मनमोहक है कि यह मरे हुए आदमी में भी जान डाल सकती है। कहने का आशय यह है कि यदि कोई निराश, उदास और यहाँ तक कि बेजान व्यक्ति भी तुम्हारी इस दंतुरित मुस्कान को देख ले तो वह एक बार प्रसन्नता से खिल उठे। उसके भी मन में इस दुनिया की ओर आकर्षण जाग उठे। कवि कहते हैं कि तुम्हारे इस धूल से सने हुए नन्हे तन को देखता हूँ तो ऐसा लगता है कि मानो कमल के फूल तालाब को छोड़कर मेरी झोपड़ी में खिल उठे हो। कहने का अर्थ यह है कि तुम्हारे धूल से सने नन्हे से तन को देखकर मेरा मन कमल के फूल के समान खिल उठता है, अर्थात प्रसन्न हो जाता है। ऐसा लगता है कि तुम जैसे प्राणवान का स्पर्श पाकर ये चट्टानें पिघल कर जल बन गई होगी। कहने का अर्थ यह है कि बच्चे की मधुर मुस्कान पाषाण हृदय मनुष्य को भी पिघलाकर अति कोमल बबूल वृक्ष की शेफालिका के फूलों की तरह झड़ने लगते हैं। आशय यह है कि कवि का मन बाँस और बबूल की भांति शुष्क और कठोर हो गया था। बच्चे की मधुर मुस्कान को देखकर कवि का मन भी पिघलकर शेफालिका के फूलों की भांति सरस और सुंदर हो गया। आगे बढ़ते हैं।
तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष। थक गए हो आँख लूँ मैं फेर, क्या हुआ यदि हो सके परिचित न पहली बार। यदि तुम्हारी माँ न माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख, मैं न पाता जान तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान। प्रस्तुत पंक्तियों का अर्थ समझते हैं। कवि कहते हैं कि तुम अर्थात नन्हे बच्चे मेरी ओर एक टक होकर देख रहे हो, इससे ऐसा लगता है कि तुम मुझे पहचान नहीं पाए हो। कवि बच्चे से उसके पास खड़ा होकर पूछता है, तुम मुझे इस तरह लगातार देखते हुए थक गए होगे, इसलिए लो मैं तुम पर से अपनी नज़र स्वयं हटा लेता हूँ। तुम मुझे पहली बार देख रहे हो, इसलिए यदि मुझे पहचान भी न पाए तो वह स्वाभाविक ही है। कवि अपनी पत्नी के प्रति कृतज्ञता प्रकट करते हुए कहते हैं कि यदि आज तुम्हारी माँ माध्यम न बनी होती तो मैं तुम्हें देख भी नहीं पाता। तुम्हारी माँ ने ही बताया कि तुम मेरी संतान हो, नहीं तो मैं तुम्हारी दांतों से झलकती मुस्कान को भी नहीं जान पाता। आगे बढ़ते हैं। धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य, चीर प्रवासी मैं इतर मैं अन्य। इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियाँ माँ की कराती रही है मधुपर्क। देखते तुम इधर कनखी मार, और होती जब की आँखें चार, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी ही छविमान। प्रस्तुत पंक्तियों का अर्थ समझते हैं। कवि जो है नन्हे शिशु को संबोधित करते हुए कहते हैं कि तुम अपनी मोहक छवि के कारण धन्य हो। तुम्हारी माँ भी तुम्हें जन्म देकर और तुम्हारी सुंदर रूप छवि निहारने के कारण धन्य है। दूसरी ओर एक मैं हूँ जो लगातार लंबी यात्राओं पर रहने से तुम दोनों से पराया हो गया हूँ, तुम दोनों से दूर हो गया हूँ, इसलिए मुझ जैसे अतिथि से तुम्हारा संपर्क नहीं रहा, अर्थात मैं तुम्हारे लिए अनजान ही रहा हूँ। यह तो तुम्हारी माँ है जो तुम्हें अपनी उंगलियों से तुम्हें मधुपर्क चढ़ाती रही, अर्थात तुम्हें वात्सल्य भरा प्यार देती रही। अब तुम इतने बड़े हो गए हो कि तुम तिरछी नज़र से मुझे देखकर अपना मुंह फेर लेते हो। इस समय भी तुम वही कर रहे हो। इसके बाद जब मेरी आंखें तुम्हारी आंखों से मिलती है, अर्थात तुम्हारा मेरा स्नेह प्रकट होता है, तब तुम मुस्कुरा पड़ते हो। इस स्थिति में तुम्हारे निकलते हुए दांतों वाली तुम्हारी मधुर मुस्कान मुझे बहुत ही सुंदर लगती है और मैं तुम्हारी उस मधुर मुस्कान पर मुग्ध हो जाता हूँ। इस तरह से यह कविता होता है समाप्त। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी। और इसी तरह की यदि वीडियो आप चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।